हेलो एंड welcome, स्वागत है आपका SamajikGyan पे। आज हम chapter 6 new questions and ideas के बारे में पढ़ेंगे। ये बुद्ध के बारे में है और इस चैप्टर में बताया है कि महावीर जिन्होंने जैनिज़्म की स्थापना की, बुद्ध का जो फाउंडेशन है कहाँ से स्टार्ट हुआ और उन्होंने क्या-क्या शिक्षाएं दी, ये सब हम इसी चैप्टर में देखेंगे। तो मैं इसे पूरा नहीं रीड कर रही, जो इम्पोर्टेंट पैराज हैं सिर्फ मैं वही बताऊंगी। Siddhartha, also known as Gautama, the founder of Buddhism, was born about 2500 years ago. This was the time of rapid change in the lives of the people. As you saw in chapter 5, some kings in the Mahajanpada were growing more powerful. New cities were developing and life was changing in the village as well. Many thinkers were trying to understand these changes in society. They also wanted to try and find out the truth meaning of the life. अब जो स्टोरी ऑफ बुद्धा है वो कहाँ से स्टार्ट होती है? सिद्धार्थ नाम का एक राजकुमार था जो शाक्य वंश का था, लुम्बिनी उसमें रहते थे और उसके बाद में वो प्रसिद्ध हुए गौतम के नाम से और उन्होंने बुद्धिज़्म की, बौद्ध धर्म की नींव रखी आज से ढाई हज़ार साल पहले। अब इस समय पे सोसाइटी में कुछ चेंज आ रहे थे। महाजनपद के जो लोग थे, महाजनपद को आप ऐसे समझिए जैसे महानगर है, बड़ा किले बंद वाला जगह है, वहाँ पे लोग रहते हैं, राजा भी वहीं रहता है और विलेज के लोग यानी गांव के लोग उनकी लाइफ जो है इस समय बदल रही थी। इससे पहले जो सिस्टम था वहाँ पे ब्राह्मणों का वर्चस्व था। राजा जो भी सलाह मशवरा करते थे वो ब्राह्मणों से करते थे और एक तरह से आप समझिए कि पूरा का पूरा जो चक्र था वो उन्हीं के आसपास घूम रहा था। अब लाइफ में चेंज आ रहा है, बाहर से व्यापारी भारत के अंदर आ रहे थे, उन्होंने कुछ नया देखा यहाँ पे, यहाँ की चीज़ों के बारे में जाना और अपना कल्चर यहाँ लेकर आए। तो समाज क्या हुआ, बदलने लगा। लोगों को एक नए धर्म की या एक नई विचारधारा की ज़रूरत महसूस होने लगी क्योंकि वो पुराने वाली से बोर हो गए थे। वो उन्हें मिली बुद्धिज़्म में। जब गौतम बुद्ध ने ये आइडिया दिया कि जो हमारा जीवन है वो दुखों से भरा हुआ है और हमें इससे बचने के लिए, दुख से बचने के लिए क्या करना चाहिए, मेडिटेशन करना चाहिए और हमें ये चीज़ें समझना चाहिए कि जीवन के बाद हमारा क्या होगा, दुख ही दुख है इस जीवन में, तो हमें इस दुख से निकलने के लिए कुछ करना चाहिए। The Buddha belongs to a small gana known as Shakya gana. Shakya गण के एक छोटे से गण से बुद्ध बिलोंग करते थे। He was क्षत्रिय, क्षत्रिय थे। When he was young man he left the comfort of his home in search of knowledge. ज्ञान की तलाश में उन्होंने, जब वो बहुत ही छोटे थे, यानी पच्चीस तीस साल, पच्चीस छब्बीस साल के रहे होंगे, तब उन्होंने अपना घर छोड़ दिया, मतलब राजमहल छोड़ दिया और वो दर दर घूमने लगे, भटकने लगे ज्ञान की तलाश में। He wandered for several years, काफ़ी समय तक घूमते रहे, meeting and holding discussion with other thinkers. He finally decided to find his own path to realization and meditate for day on the end under a peepal tree at Bodh Gaya in Bihar, where he attained enlightenment. और उसके बाद क्या हुआ, वो इधर उधर भटकते रहे, मीटिंग करते रहे, बातें करते रहे, डिस्कशन करते रहे बड़े-बड़े ज्ञानियों और दार्शनिकों से। और उसके बाद में उन्होंने ये डिसाइड किया कि मैं अपना रास्ता खुद ही ढूंढूंगा। और फिर फाइनली बोध गया के एक पीपल के पेड़ के नीचे उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। एनलाइटनमेंट जो यहाँ पे वर्ड है उसका मतलब है ज्ञान की प्राप्ति होना। ये जो वर्ड इसमें डिफ़िकल्ट हैं इनके मीनिंग्स भी मैं आपको दे दूँगी। After that he was known as the Buddha और the wise man, wise one. उसके बाद में वो जाने गए बुद्धा, बुद्ध के नाम से, या फिर उसको क्या कहते हैं, वाइज मैन, यानी समझदार आदमी। He th-, he then went to Sarnath near Varanasi, where he taught for the first time. He spent the rest of life, uh, traveling on foot, going from place to place, teaching people till he passed away at Kushinara. Buddha जो हैं वो पूरा सारनाथ के पास में उन्होंने अपना पहला प्रवचन दिया, जो वाराणसी के पास में है। और उसके बाद में इधर उधर, मतलब पूरी लाइफ वो इधर उधर घूमते रहे और ट्रैवलिंग करते रहे पैदल ही, और अपने टीचिंग्स देते रहे, यानी जैसे होता है ना लेक्चर्स देते हैं, तो वो इधर से उधर अपना प्रचार करते रहे, धर्म के बारे में बताते रहे, ज्ञान के बारे में बताते रहे। और उसके बाद में फाइनली कुशीनारा जो नगर है, आज की डेट में ये उत्तर प्रदेश में है, कुशीनगर कहते हैं इसे, वहाँ पे उनकी डेथ हो गई। The Buddha taught that life is full of suffering and unhappiness. Buddha ने बताया कि लाइफ जो है वो सफरिंग से, मुसीबतों से और दुख से भरी हुई है। This is caused because we have craving and desire. ये इसलिए होता है क्योंकि हमें बहुत सारी इच्छाएँ हैं और हमें चिंताएँ हैं। Sometime even if we get what we want, we are not satisfied and want even more. The Buddha describe this as thirst और तना।
अब क्या है ये चीज़ कि, अ, बुद्ध ने बताया कि हम लोगों को हमेशा किसी न किसी चीज़ की चाहत रहती है और जब हमें मिल जाती है वो चीज़ तब भी हम सेटिस्फाई नहीं होते, हमें और चाहिए होती है और ये हमारे दुख का कारण है। उन्होंने डिस्क्राइब किया कि ये जो थर्स्ट है, ये जो प्यास है किस चीज़ की, और चाहिए और चाहिए कि यही हमारे दुख का कारण है। He taught that this content constant craving could be remove by following moderation in everything. और ये सब में कैसे बदलाव आएगा, इस चीज़ से हमें छुटकारा कैसे मिलेगा कि हमें अपनी हर चीज़ को, जो ये चिंताएँ हैं, इनको छोड़ना चाहिए और एक नए तरीके से सोचना शुरू करना चाहिए। He also taught people to be kind. उन्होंने लोगों को बताया कि उन्हें दयालु रहना चाहिए। And he respect the life of others, और उन्हें दूसरे के जीवन की भी इज्जत करनी चाहिए, इंक्लूडिंग एनिमल, जानवरों के भी जीवन की इज्जत करनी चाहिए, उन्हें टॉर्चर नहीं करना चाहिए, उनके लिए काइंड होना चाहिए। He believe that the result of our action called karma. ये विश्वास करते हैं किसमें? कर्म में विश्वास करते हैं, डेस्टिनी में यानी भाग्य में विश्वास नहीं करते हैं। Whether good or bad affect us both of this life and the next. The Buddha taught in the language of the ordinary people, Prakrit, so that everybody could understand his message. Buddha ने जितने भी मैसेज दिए हैं, जितनी भी जगह टीचिंग्स अपनी दी हैं, वो सारी प्राकृत भाषा में दी हैं। इसलिए दिए हैं क्योंकि यही आम लोगों के बोलचाल की भाषा थी। संस्कृत इस समय आम बोलचाल की भाषा नहीं थी, प्राकृत थी। What was the language use to compose the Vedas? वेद को कंपोज करने के लिए, लिखने के लिए कौन सी भाषा इस्तेमाल की गई है? सबको पता है कि ये संस्कृत थी। He also encouraged people to think for themselves rather than the simply accept what he said. Let us see how he did this. <coughs> Buddha ने कहा कि जो कुछ मैं बता रहा हूँ उसे यूँ ही एक्सेप्ट मत करो, उसके ऊपर सोचो और उसके बाद में जब उस पर चिंतन मनन कर लो तब उसको एक्सेप्ट करो कि मैं सही कह रहा हूँ या नहीं कह रहा हूँ। उपनिषद। Around the time that the Buddha was preaching and perhaps a little earlier, other thinkers also tried and find, tried to find answer to difficult questions. Some of them wanted to know about life after death. Others wanted to know why sacrifices should be performed. Many of these thinkers felt that there was something permanent in the universe that could that would last even after death. They described this as the Atman or the individual soul and the Brahman or the universe, so universal soul.
They believe that ultimately both the Atma and the Brahma were one. अब यहाँ पे उपनिषद क्या कहते हैं? उपनिषद ये कहते हैं, आपको मैंने पहले भी बताया कि उपनिषदों में क्या है, हमारे वेद जो हैं वो मैन टू मैन चल रहे हैं, एक गुरु से दूसरे उस तक जाते हैं। मतलब गुरु अपने शिष्य को वेदों के बारे में बताता है, वो उनको लिखते हैं और फिर अपने आगे उसको पास ऑन करते हैं। उपनिषद उन्हीं वेदों से निकली हुई शिक्षाएं हैं जिन्हें छोटे-छोटे पार्ट्स में डिस्क्राइब किया गया है, क्योंकि हर बार जैसे आप ये देखो कि रामायण है और महाभारत है, ये दो बड़े ग्रंथ हैं हमारे, और ये लगभग हर भाषा में लिखे गए हैं, यानी ट्रांसलेट किए गए हैं। अब लिखने वाला जो है वो किस भाव से उसको लिख रहा है या समझ रहा है, उसका भी कुछ टच उसमें आता है। तो इसलिए जो लिख रहा है वो एज इट इज़ नहीं उसको कॉपी करता है, वो अपने विचार भी उसके साथ में देता चलता है, और इस तरह से जो एक नई चीज़ सामने आती है वो थोड़ी सी मॉडिफाइड होती है। क्योंकि अगर आप ये किताब पढ़ रहे हैं और इसी के पैरेलल कोई और किताब है तो दोनों की वर्डिंग क्या है, सेम नहीं होगी। उपनिषद में भी ये बताया गया जो वेदों में बताया है कि जो जीवन है वो आफ्टर डेथ भी है, आत्मा परमात्मा में मिलने के लिए ही बनी है, वेद हमारे ये कहते हैं। और उपनिषदों ने भी उसी चीज़ को सेकंड किया, यानी उसी चीज़ पे बल दिया। अब यहाँ ये बता रहे हैं कि और लोग ये कह रहे हैं कि क्या हमें सेक्रीफाइस करना, परफॉर्म करना ज़रूरी है, क्योंकि मैंने आपको जो नाइन्थ चैप्टर जब एक्सप्लेन किया था तभी मैंने बताया कि सेक्रीफाइसेस जो करते थे, बड़े-बड़े यज्ञ महायज्ञ करते थे, वो राजा रज रजवाड़े ही करते थे ज़्यादातर। जो आम लोग हैं, आपके हमारे जैसे मिडिल क्लास लोग, वो पूजा करते थे, मतलब बिलीव करते थे, भक्ति करते थे, लेकिन बड़े-बड़े सेक्रीफाइसेस नहीं करते थे। ये चीज़ आप आज भी देख सकते हो कि अगर आपको एक छोटी सी पूजा करानी है तो आप घर में ही कराओगे और अपने दो चार रिश्तेदारों को बुला के, जैसे सत्यनारायण भगवान की कथा कराई तो घर के और पड़ोसियों को बुला लिया, बस उसमें भी खर्चा लगता है, तो लोग उसके लिए भी कई बार सोचते हैं, ठीक है ना। तो जो बड़े-बड़े सेक्रीफाइसेस हैं वो क्या करना ज़रूरी है, लाइफ, लाइफ क्या है डेथ के बाद में, जब आदमी मर जाता है उसके बाद भी क्या जीवन का अस्तित्व है। और जो यूनिवर्स एक है ब्रह्म, मतलब एक यूनिवर्सल सोल है, आत्मा उसी में जाके मिलती है, तो ब्रह्म को उन्होंने यूनिवर्सल सोल बोला है। और वो बिलीव करते हैं कि आत्मा यानी हमारे शरीर के अंदर जो हमारा जीव है ये आत्मा है, और जब ये इस शरीर को छोड़ेगा तो कहाँ मिलेगा जाके, ब्रह्म में मिलेगा। Many of their ideas were recorded in the Upanishad. These were part of the later Vedic text. ये सब कुछ कहाँ रिकॉर्ड किया गया? उपनिषदों में लिखा गया। ये वेद की ही ऋचाएं हैं, वेद के ही से निकले हुए उपनिषद यानी शिक्षाएं हैं, उन्हीं से बने हुए हैं ये। अलग-अलग जिन्होंने भी लिखे उनके उसके साथ में नाम अटैच हो गए। और इसके बाद में ये वैदिक टेक्स्ट कहा गया, ठीक है, क्योंकि ये वेदों से निकला हुआ है, वैदिक काल का है, इसलिए। उपनिषद लिटरली Means approaching and sitting near the text contain conversion between teacher and student, conversation between teacher and students. उपनिषद जो लिखे गए वो इस टेक्स्ट में लिखे गए, जिसको कहते हैं ना वार्ता की फॉर्म में लिखे गए हैं कि टीचर और स्टूडेंट, टीचर, अ, प्रश्न, अ, स्टूडेंट प्रश्न कर रहा है और टीचर उसको आंसर कर रहा है। जैसे ये ऊपर दे रखा है कि एक का क्वेश्चन है दूसरे का आंसर है। Often ideas were presented through simple dialogue, जैसे यहाँ पे दे रखा है ऊपर। Most Upanishadic thinkers were man, ज़्यादातर उपनिषद लिखने वाले आदमी थे, लेकिन इसके अलावा औरतों ने भी उसको लिखने में मदद की है, स्पेशली ब्राह्मण्स एंड राजास। ब्राह्म-, ब्राह्मणों ने लिखी है और राजाओं ने लिखा है। Occasionally there is mention of women thinkers such as Gargi, who was famous for her learning and participated in debate held in royal courts. राज दरबारों में जो डिबेट होती थी, वाद विवाद होते थे या कोई भी वार्ता होती थी, लेक्चर्स दिए जाते थे, उसमें गार्गी का, अपाला भी है एक, और भी हैं दो चार, अ, अ, मैत्रेय हैं, तो ये लोग भी वहाँ जाते थे और उस डिबेट में पार्टिसिपेट करते थे। मतलब वुमेन्स भी पढ़ी लिखी थी उस समय पे, ज़्यादातर ब्राह्मण और राजा उपनिषदों को लिखा करते थे या लिखवाते थे। ठीक है। Poor people rarely took part in the in these decision discussions. One famous exception was, uh, Satyakama Jabala, who was named after his mother, the slave woman Jabali. He had a deep desire to learn about reality, was accepted as a student by a Brahmin teacher named Gautama and became one of the best known thinker of the time. Many of the ideas of the Upanishad were later developed by the famous thinker Shankaracharya, about whom you will read in class 7th. अब यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे ये बता रखा है कि स्लेव जो थे वो ज़्यादातर इन सब चीज़ों में पार्टिसिपेट नहीं करते थे, लेकिन उसका भी एक उदाहरण यहाँ पे मिलता है कि कोई एक स्लेव लेडी है जिसका नाम जबाली है, और जबाली का जो बेटा है, बच्चा है, वो बहुत ही इंटरेस्टेड था पढ़ने में, तो उस, वो गुरु के पास ले गई और उन ब्राह्मण गुरु ने उसको पढ़ने, पढ़ाना स्वीकार किया। उन गुरु का नाम गौतम था और उस लड़के का नाम जो था वो सत्यकाम जबाला था, क्योंकि जबाली उनकी माँ का नाम था। अब उसके बाद में यही सारी चीज़ें जो हैं वो लिखी गई, शंकराचार्य ने इनको फिर दोबारा से लिखा, ठीक है ना। आदि गुरु शंकराचार्य जो हैं उन्होंने इसको फिर से दोबारा से सारा कुछ लिखा। Jainism, the last of the twenty fourth thinkers of the Jains, Vardhaman Mahavir, also spread his message around this time, that is 2005 years ago.
जैनिज़्म और बौद्धिज़्म अप्रॉक्सीमेट एक ही टाइम के दोनों धर्म हैं और जैनिज़्म ज़्यादा नहीं फैला क्योंकि ये भारत तक ही सीमित रह गया और भारत में भी ये मैक्सिमम गुजरात में ही है, इससे ज़्यादा ये बाहर नहीं गया। जबकि बौद्धिज़्म का प्रचार इसको तुरंत ही एक तरह से कहें कि राजा का आश्रय, आश्रय मिल गया, तो उन्होंने क्या किया कि इसको स्प्रेड करना शुरू कर दिया। जबकि जैनिज़्म के साथ में व्यापारी लोग थे तो उन्होंने इसको प्रमोट किया, लेकिन ये उतना नहीं फैला जितना बौद्ध धर्म फैला है। उसके बाद में है महावीर, जो चौबीसवें तीर्थंकर हैं, यानी चौबीसवें गुरु हैं जैनों के, उनको वर्धमान महावीर कहा जाता है। He was Kshatriya prince of Licchavi, वो लिच्छवी के राजकुमार थे। A group that was that part of the Vajji Sangha, Vajji Sangha के राजकुमार थे। About which you read chapter five, जिसके बारे में आपने चैप्टर फाइव में पढ़ा है। <coughs> At the age of thirty, तीस साल की उम्र में he left home and went to life live in forest. वो उन्होंने घर छोड़ दिया और जंगल में रहने चले गए। For twelve years he led a hard and lonely life. बारह साल तक उन्होंने बहुत मुश्किल और अकेलापन वाली लाइफ जी और at the end which he attain enlightenment, और उसके बाद उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। He thought he taught a simple doctrine, man and woman who wished to know the truth must leave their homes. They must follow very strictly the rules of Ashmiya. अहिंसा है ये वैसे, पर इसमें हर जगह अहिंसा लिखा हुआ है, which means not hurting or killing living beings. All beings, said Mahavira, long to live. To all things life is dear. Ordinary people could understand the teaching of Mahavir and his followers because they use Prakrit. There were several forms of Prakrit used in different part of the country, the named after the region in which they used they were used. For example, Prakrit spoken in Magadha was known as Magadhi. ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, महावीर ने उनको क्या कहा, अहिंसा का उपदेश दिया और ये कहा कि किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना है, आपको अपने जीवन में स्ट्रिक्ट नियम का पालन करना चाहिए, चाहे वो औरत हो चाहे वो आदमी हो, घर में रहकर ही उन्हें स्ट्रिक्ट नियम्स का, नियमों का पालन करना चाहिए और हिंसा नहीं करनी चाहिए। सभी लोगों को जीवन का अधिकार है। इसलिए आपने देखा होगा कि जैन मुनि जो होते हैं वो अपने मुंह पे कपड़ा बांध के रखते हैं, पट्टी सी बांध के रखते हैं, क्योंकि उनका ये मानना है कि अगर हम बात कर रहे हैं और उस समय कोई सूक्ष्म जीव भी हमारे मुंह के अंदर जाएगा तो वो भी एक प्रकार की हिंसा होगी। ठीक है, अब ऑर्डिनरी पीपल को ये टीचिंग समझ में आई क्योंकि ये सब प्राकृत भाषा में बोली गई और जो भी भारत के अलग अलग कंट्रीज़ में बोली जा रही थी प्राकृत भाषा, वो थोड़ी थोड़ी अलग थी। जैसे मगध में बोले जाने वाली प्राकृत भाषा जो थी उसको मगधी कहा जाता था। Followers of Mahavira who were known as Jains had lead very simple life, beginning begging for food. They had to be absolutely honest and were especially asked not to steal. Also they had to observe celib- celibacy and man had to give up everything including their clothes. अब यहाँ पे क्या हुआ कि उन्होंने बहुत ही ऑनेस्ट, जो भी महावीर को फॉलो करते हैं वो बहुत ऑनेस्ट लोग हैं, मतलब झूठ नहीं बोलते हैं और भिक्षा मांगते हैं, खाने की भिक्षा मांगते हैं और उसके बाद में वो कुछ चुराते नहीं हैं और वो मतलब उन्होंने सब कुछ ही त्याग दिया, उन्होंने सब कुछ त्याग दिया मतलब उन्होंने अपने कपड़े तक त्याग दिया। तो कुछ गुरु जो होते हैं जैनियों के वो दिगंबर हो गए, यानी बिना क्लोथ के वो रहने लगे। It was very difficult for most man and woman to follow these strict rule. और बहुत सारे आदमी औरतों के लिए ये रूल फॉलो करना बड़ा मुश्किल हो गया, मतलब बिना कपड़ों के रहना और जो बाकी के रूल हैं उनको। Nevertheless thousands left their home to learn and teach teach this new way of life. बहुत सारों ने घर छोड़ दिया और उसके बाद में इस तरह की इसको फॉलो करने की कोशिश की। Many more remain behind and supported those who became monks and nuns, providing them with food. और बहुत सारों ने इस चीज़ को नहीं किया, मगर उन्होंने उनको सपोर्ट किया जिन्होंने अपना घर छोड़ दिया था और उनको खाना वगैरह दिया। Jainism was supported mainly by traders, farmers who had to kill insects to protect their crops, found it more difficult to follow the rules. अब जैनिज़्म जो सपोर्ट कर रहे थे वो लोग कौन थे? ज़्यादातर ट्रेडर्स थे, व्यापारी थे और फार्मर्स थे। अब फार्मर्स तो क्या करते हैं, क्रॉप्स को बचाने के लिए कीड़े मकोड़े मारते हैं, तभी तो क्रॉप बचेगा, नहीं तो वो सब खा जाएंगे। तो उनके लिए इस इन स्ट्रिक्ट रूल को फॉलो करना बड़ा मुश्किल था, तो उन्होंने सिर्फ सपोर्ट किया, इसको पालन इसका नहीं किया। Over hundreds of years Jainism spread to different part of the North India. उत्तर भारत में फैला, गुजरात में, तमिलनाडु, कर्नाटक में। The teaching of the Mahavir and his followers were transmitted orally for several centuries. बहुत समय तक वो क्या वर्बली चलती रही। ओरली का मतलब कि वो एक दूसरे को बोलते रहे, जैसे मैं बोल रही हूँ आप सुन रहे हैं, इस तरह से। They were written down in the form of form in which they are presently available at the place called Vallabhi in Gujarat about five fifteen hundred years ago. पंद्रह सौ साल पहले ये लिखी गई, उससे पहले ये ओरली ही बोली जा रही थी। तो ये है इसका फर्स्ट पार्ट, इसके बाद वाले पार्ट सेकंड उसमें आएगा और ये चैप्टर कंक्लूड हो जाएगा। I hope कि आपको समझ आया होगा। ये चैप्टर ज़्यादा बड़ा नहीं है और मैंने आपको बिल्कुल ईजी वे में समझाया। Thank you, thanks for watching.